गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। तो आज के इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे क्लास टेंथ के chapter 5 के एक्सरसाइज 5.1 के क्वेश्चन नंबर सेकंड के बारे में, जिसमें हम आज सीखेंगे कि किस तरह से हम कोई भी स्टेटमेंट हमारे पास गिवन हो तो उसमें से हम कैसे ए और डी निकाल सकते हैं। चलिए स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है यहाँ पे a is equal to ten और d is equal to ten, यानी कि हमें ए भी टेन गिवन है और डी भी हमें टेन गिवन है। Write first four terms of AP, हमें इसकी पहली चार टर्म्स लिखनी है। When the first term A and common difference D are given below, यानी कि हमें ए दे रखा है और हमें कॉमन डिफरेंस डी दे रखा है, तो इसकी हमें चार टर्म्स लिखनी है। देखिए टर्म्स लिखने का बड़ा ही सिंपल सा रूल है, A one, A two, A three, A four, ये चार टर्म्स हमें लिखनी है। अब सबसे पहले टर्म्स लिखने से पहले आपको इन टर्म्स के फॉर्मूले पता होने चाहिए कि इनका फॉर्मूला कौन सा है। तो उसके लिए क्या करेंगे हम, देखिए जो फर्स्ट टर्म है वो तो हमारी ए ही होती है, तो उसको हम डायरेक्टली टेन लिख लेते हैं, ठीक है। और जो सेकंड टर्म होती है उसका फॉर्मूला होता है ए प्लस डी, और जो थर्ड टर्म होती है उसको होता है ए प्लस टू डी, और जो फोर्थ होती है उसको होता है ए प्लस थ्री डी, ठीक है। तो इस टाइप से ये फॉर्मूले हमारे पास होते हैं। तो ए हमारे पास है टेन प्लस डी कितना है मेरे पास टेन, टेन और टेन कितने होते हैं ट्वेंटी। ऐसे हम ए थ्री निकाल सकते हैं, तो ए कितना है टेन, टू और डी की वैल्यू कितनी है टेन, ट्वेंटी और टेन कितने होते हैं थर्टी। ऐसी ए फोर निकाल लेते हैं, तो टेन प्लस थ्री और साथ में डी की वैल्यू कितनी है हमारे पास थर्टी और वन फोर्टी, ठीक है। तो इस तरीके से हमने इसके जो है पहली चार टर्म्स निकाल ली हैं, one two three and four. Same to same ऐसे ही हम इसका सेकंड पार्ट करते हैं। सेकंड पार्ट में हमें गिवन है ए की वैल्यू माइनस टू और डी की वैल्यू हमें गिवन है जीरो, ठीक है। सेम इसमें भी हम लिखेंगे ए वन, ए वन तो हमारा ए के बराबर ही होता है तो माइनस टू आ जाएगा। ए टू हमारा होता है ए प्लस डी, ए हमारे पास है माइनस टू और डी मेरे पास है जीरो, यानी कि ये कितना आएगा माइनस टू। सेम ऐसे हम ए थ्री निकाल लेते हैं। ए थ्री क्या होता है A plus two D, A कितना है माइनस के टू, टू और डी की वैल्यू कितनी है जीरो, तो ये तो सारा जीरो हो जाएगा, तो हमारे पास क्या आ जाएगा माइनस के two. A four, A four का फॉर्मूला क्या होता है A plus three D, A कितना है माइनस के टू प्लस थ्री डी कितना है हमारा जीरो, तो ये आ जाएगा माइनस के टू, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ऐसे क्या है हमने ए और डी की यूज़ करके हमने ए पी की पहली चार टर्म्स निकाल ली है। सेम ऐसे हम इसका थर्ड पार्ट करते हैं। थर्ड पार्ट में हमारे पास देखिए क्या गिवन है, a is equal to four और d is equal to minus के थ्री। अब इस क्वेश्चन में देखिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे भी सेम वही करेंगे, A one is equal to four और ए टू कितना आएगा मेरे पास ए प्लस डी, ए मेरे पास है फोर प्लस में डी मेरे पास है माइनस तीन प्लस माइनस माइनस, तो four minus three that is one. Same ऐसे हम निकाल लेंगे ए थ्री। ए थ्री का फॉर्मूला होता है A plus two D is equal to A मेरे पास है फोर, साथ में टू डी की वैल्यू मेरे पास है माइनस के थ्री, तो आ जाएगा फोर प्लस माइनस माइनस यानी कि माइनस के टू। इसी तरह हम निकाल सकते हैं ए फोर। ए फोर का फॉर्मूला होता है A plus three D, A मेरे पास है फोर, थ्री और डी की वैल्यू मेरे पास है माइनस के थ्री, तो फोर थ्री थ्री जा नाइन, फोर में से नाइन के माइनस के फाइव। तो इस तरह का है, हमने क्या किया है, हमने सिर्फ ए और डी का यूज़ करके फर्स्ट सेकंड और थर्ड टर्म हमने निकाल ली है। ठीक है स्टूडेंट्स, सेम ऐसे हम इसका फोर्थ पार्ट करते हैं। फोर्थ पार्ट में हमारे पास गिवन है A is equal to minus one और D is equal to one by two. Same इसमें भी हम निकाल लेंगे तो ए वन हमारे पास है माइनस वन और ए टू कितना आएगा मेरे पास, ए टू का फॉर्मूला क्या होता है ए प्लस डी, ए कितना है मेरे पास माइनस वन प्लस डी कितना है वन बाय टू। ओपन करो इसको, टू एल सी एम लेंगे हम, माइनस वन यहाँ पे आ जाएगा minus two plus one, minus two में से वन गए minus one by two. Same ऐसे हम ए थ्री निकाल सकते हैं। ए थ्री का फॉर्मूला क्या होता है A plus two D, A मेरे पास है माइनस वन प्लस और डी मेरे पास है वन बाय टू, टू से टू कैंसिल हो जाएगा तो आ जाएगा minus one plus one, one में से वन गया जीरो। सेम ऐसे हम ए फोर निकाल सकते हैं, A plus three D, A मेरे पास है माइनस वन प्लस थ्री और डी की वैल्यू मेरे पास है वन बाय टू। क्लियर है स्टूडेंट्स? तो ऐसे हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे एलसीएम ले सकते हैं टू माइनस के टू प्लस थ्री, थ्री में से टू गया वन बाय टू। तो ऐसे क्या है, हमने ये चार पार्ट्स हमने कर लिए हैं। अब इसका लास्ट पार्ट हम डिस्कस कर लेते हैं, सेकंड का फिफ्थ पार्ट। सेकंड के फिफ्थ पार्ट में देखिए हमारे पास क्या है। सेकंड का फिफ्थ पार्ट, इसमें हमें दे रखा है A is equal to minus के वन पॉइंट टू फाइव और डी हमें दे रखा है ज़ीरो पॉइंट टू फाइव नेगेटिव। ठीक है, दोनों ही वैल्यू नेगेटिव गिवन है। तो कैसे करेंगे देखिए, यहाँ पे ए वन की वैल्यू तो हमें पता है कि ए होती है, यानी कि माइनस के one point two five. A two का फॉर्मूला होता है ए प्लस डी, ए कितना है माइनस के वन पॉइंट टू फाइव और डी की वैल्यू मेरे पास है माइनस के ज़ीरो पॉइंट टू फाइव। तो इसको ओपन करेंगे कितना आएगा मेरे पास माइनस के one point two five plus minus minus zero point two five. इन दोनों को हम ऐड करेंगे तो कितना आएगा माइनस के वन पॉइंट फाइव जीरो, क्योंकि ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी फाइव कितने होते हैं फिफ्टी, और फिफ्टी हमने यहाँ पे लिख दिया। सेम ऐसे हम ए थ्री निकाल सकते हैं। ए थ्री का फॉर्मूला होता है A plus two D, A मेरे पास है माइनस के one point two five plus two D की वैल्यू होती है माइनस के ज़ीरो पॉइंट टू फाइव। ओपन करो इसको, माइनस के one point two five plus minus minus और ट्वेंटी फाइव टू ज़ा फिफ्टी। इन दोनों को जब हम ऐड करेंगे तो कितना आएगा, माइनस के one point seven five. Clear है स्टूडेंट्स। सेम ऐसी हम ए फोर निकाल सकते हैं, A plus three D, A मेरे पास है माइनस के one point two five plus में थ्री और डी की वैल्यू मेरे पास है zero point two five. Clear है। इसको ओपन करो, माइनस के one point two five plus minus minus, ये हो जाएगा जीरो पॉइंट सेवन फाइव। इन दोनों को जब ऐड करेंगे तो हमारे पास आएगा माइनस के टू पॉइंट जीरो। ठीक है, क्योंकि सेवेंटी फाइव और ट्वेंटी फाइव को जब ऐड करेंगे तो वन आएगा, वन और वन कितने होते हैं, टू। क्लियर है स्टूडेंट्स। तो इस तरह से हमने क्या है, आज के इस सेशन में हमने स्टार्टिंग की थी क्वेश्चन नंबर सेकंड से। उसके बाद हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड पे। थर्ड के फर्स्ट पार्ट पे चलते हैं। थर्ड क्वेश्चन में देखिए क्या बोला गया है, write the first term and common difference. हमने इसमें फर्स्ट टर्म्स निकालनी है और कॉमन डिफरेंस भी निकालना है। देखिए कैसे करेंगे। फर्स्ट सीरीज मेरे पास गिवन है three one minus one and minus three. ये एक सीरीज हमारे पास गिवन है, इसमें हमें ए और डी की वैल्यू निकालनी है। कैसे निकालेंगे, देखिए हमें पता है कि जो फर्स्ट टर्म होती है वो तो ए होती है, तो ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी, थ्री। और डी क्या होता है हमारे पास, जो सेकंड टर्म होती है उसमें से हम फर्स्ट टर्म माइनस करते हैं। ठीक है, सेकंड टर्म मेरे पास है वन और फर्स्ट टर्म मेरे पास है थ्री। वन में से थ्री माइनस करेंगे तो मेरे पास कितना आएगा, माइनस के टू। ये मेरा ए है और ये मेरा डी है। ठीक है स्टूडेंट्स, इस तरह से आप कर सकते हैं, बहुत ही आसान है। ऐसे ही हम चलते हैं थर्ड के सेकंड पार्ट पे। थर्ड के सेकंड पार्ट में हमें सीरीज गिवन है माइनस के five, minus one, three and seven and so on. ठीक है, अब इसमें क्या करेंगे, देखिए ए की वैल्यू कितनी है, माइनस के फाइव। ए कौन सा होता है, जो सबसे पहली टर्म होती है, और डी को हम कैसे लिखते हैं, A two minus A one. तो D is equal to A two मेरे पास है minus one minus A one कितना है, माइनस के फाइव। तो डी की वैल्यू क्या आएगी, minus one minus minus plus five में से वन गया फोर, तो डी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, फोर। ये मेरी डी की वैल्यू रही और ये मेरी है ए की वैल्यू। क्लियर है स्टूडेंट्स। सेम ऐसी हम इसका थर्ड पार्ट कर सकते हैं। थर्ड पार्ट में हमें गिवन है one by three comma five by three comma nine by three comma thirteen by three and so on. तो यहाँ पे ए की वैल्यू कौन सी है हमारी, फर्स्ट टर्म वन बाई थ्री, और डी हम कैसे निकाल लेंगे, डी का फॉर्मूला क्या होता है, A two minus A one. तो D is equal to A two कितना है, five by three minus A one कितना है, थ्री। दोनों का एलसीएम लेंगे, एलसीएम कितना आएगा, थ्री फाइव माइनस वन। ठीक है, दोनों सेम होते हैं तो ऊपर वाले हम एस टी लिख देते हैं। फाइव में से वन गया फोर, यानी कि फोर बाई थ्री। सेम ऐसे हम इसका लास्ट पार्ट कर लेते हैं, fourth part zero point six comma one point seven comma two point एट, सॉरी यहाँ माइनस नहीं है, two point eight and three point nine and so on. तो ए की वैल्यू कितनी है मेरे पास, ज़ीरो पॉइंट सिक्स, और डी का फॉर्मूला करता है A two minus A one, ठीक है। ए टू कितना है मेरे पास, one point seven minus zero point six, zero point six इसमें से माइनस करेंगे तो कितना आएगा, वन पॉइंट वन। क्लियर है स्टूडेंट्स। तो आज के इस लेक्चर में हमने क्या पढ़ा, देखिए सबसे पहले इसको डिस्कस कर लेते हैं। आज के लेक्चर में हमने पढ़ा जो एक्सरसाइज फाइव पॉइंट वन का क्वेश्चन नंबर सेकंड था एंड क्वेश्चन नंबर थर्ड था, वो हमने पूरा कंप्लीट कर लिया, जिसमें हमने आज सीखा कि कोई भी सीरीज आपके पास आए उसमें से हम कैसे ए और डी निकाल सकते हैं, जैसे हमने इन क्वेश्चनों में निकाला है, ठीक है। और उसके साथ साथ हमने क्या सीखा है कि अगर हमें आगे की टर्म्स पूछी जाएं कि कैसे निकालने, जैसे first term, second term, third term, इस क्वेश्चन में हमने सेकंड में यही डिस्कस किया था। इसमें बोला गया था कि पहली चार टर्म्स लिख के दिखानी है, ठीक है, वही सेम हमने करके दिखाया। तो आपसे कोई भी इस तरह की सीरीज आ सकती है जिसमें चार टर्म्स आपसे पूछ सकता है या किसी एपी के बारे में भी पूछ सकता है, तो आपने सिंपल उसमें भी ऐसे ही तीन या चार टर्म्स निकाल के दिखा देनी है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो आज के इस लेक्चर में इतना ही, पढ़ाई करते रहिए, ऑल द वेरी बेस्ट।